दिवाली के बाद गॉलियर में शुक्रवार को AQI खराब स्थर पर दर्श किया गया हाला कि पिछली दिवाली पर AQI स्थर 300 से अधिक था इस बार AQI स्थर 234 रहा लेकिन शेत्र में AQI स्थर 400 तक पहुँच गया जापर खतरनाक हालत भालाद बने रुए हैं और आस्मान से आमन सास लेने की तकलीफे भी देखने को मिल रही है वहीं सुनने की शमता पर भी असर देखने को मिल रहा है तो दिवाली के बढ़ते प्रोल्यूशन के चलते AQI यहां का बढ़ गया है और सबसे खतरनाक इस्थिती जी है कि जो फटाकों का शोर हुआ उसके बाद तो आप देख सकते हैं लेकिन जो इस्थिती है अब चुकि निर्मानादीन और जो प्रोजेक्ट हैं उनको देखते हुए यहां पर जो धूल के गवार उट रहे हैं उसकी बज़े से यहर कॉलिटी इंडेक्स में और ज़्यादा गरावट आई है और जो उसकी बज़े से जो कॉलिटी का जो इंडेक्स है उसमें केवल यह गवालियर की बात नहीं है दीन देल नगर जहांकि पॉलूशन बोर्ट का आफिस होता है वहाँ भी काफी 400 से लगवा के QI पहुंच गया है और आप देख सकते हैं जो धूल के गवार उबढ़ रहे हैं तो वो सबसे बड़ी बात है कि जो नर्मान और विकास कारिक वालियर में चल रहे हैं उसको लेकर लोगों को धूल और धूए का सामना करना पड़ रहा है पॉलूशन अपने निर्धारित मापक से कई गुना आगे पहुंच चुका है हलांकि पिसले साल से फटाकों की तुलना में कम चलने की बात की जारी है लेकिन फटाकों के शोर से भी लोगों को धूनी पूर्दूशन का भी सामना करना पड़ा है और लोगों के जो हीरिंग एड्स यानि सुनने की छमतास पर भी असर पड़ा है और दिवाली का तोहार दो दिन मनने के कारण इस बार और फटाकों की गूंज रहने वाली है और एर कॉलिटी इंडेस के साथ साथ जो निर्वाना दीन प्रोजेक्ट है क्रेकर्स और फटाकों के अलावा जो प्रोजेक्ट की धूल और रही है